आपने देखा होगा कि जो विज्ञान है वो भगवान के अस्तित्व को स्वीकार नहीं करता। क्यों? उसके पास इसका तर्क नहीं है। तर्क होता तो वो मान जाता, तर्क नहीं है, उसको सही जवाब मिला नहीं या दे नहीं पाए, तो विज्ञान भगवान के अस्तित्व को अस्वीकार करता है। ये एक अलग बात है कि हमारी धारणाएं होती है, हमारी परंपराएं होती है, हमारा विश्वास होता है, ये एक अलग बात होती है। वैसे मेरे व्यू से एक ऐसी तीसरी शक्ति होती है जो हमें नियंत्रित करती है, वो हमें कॉन्फिडेंस देती है, विश्वास देती है, हमारे इरादों को मजबूत करती है। यही ईश्वर होता है। हम उसको आधार मानकर अपने लक्ष्यों को मजबूती देते हैं, इसे ही ईश्वर कहते हैं। लेकिन वर्तमान में ईश्वर को का व्यवसायीकरण हो गया, ईश्वर को बिजनेस के रूप में इस्तेमाल करने लग गए। ये आप डेली देखते भी होंगे, कोई कुछ बोल देता है, कोई कोई चमत्कार दिखा रहा है, कोई कुछ बोले जा रहा है, लोग समर्थन भी कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात, लोग समर्थन कर रहे हैं, लोग मान रहे हैं उनको, लेकिन विज्ञान इनको स्वीकार नहीं करता। यही विज्ञान की सबसे बड़ी ताकत होती है। तो जो वैज्ञानिक दृष्टिकोण दिया था वो इन्होंने दिया।